असलाव लेकुम गाइस, वल्कम बैक टो मैं चानल, आज हम सिखेंगे हिजाब को कैसे बानते हैं, चार तरीके से, चले सिखें आप यहां पे बनवाली कैप ले लीजिए, ऐसा पहन लीजिए और यह जो डुपट्टा है, उसको ऐसे डाल दीजिए, एक तरफ फुल कर दीजिए एक थोड़ा से रख लिजे एक तरफ और यहां पे अच्छे से पिन कर लीजिए, सेफटी पिन के साथ उसको अंदर से डाल दीजिए पिन को और ये जो बड़ा वाला हिस्सा है उसको ले लीजिए और ये जो ऐसा ऐसा डाल दीजिए उसको फोल्ड करके और थोड़ा लूज होनी चाहिए नीचे यहां पर हैर बैंड ले रही हो में हैर बैंड से ये टाइट बैठेगा और इसको गिरेगा भी नहीं है डुपट्टा देखिए कितना टाइट बैठ गया है वरना ये निकल जाता है इसलिए हैर बैंड से ये टाइट अच्छे से बैठ जाएगा और यहां पर पीछे से एक और ले ले लेंगे और वो हैर बैंड को कवर कर लेंगे और ये मैं फैंसी पिन लिया है उसको मैं यहां पर टक कर रही हूँ देखिए फ्रिंज कितना सुन्दर लग रहा है और ये टाइट भी बैठेगा और ये गिरने का भी चैंसस नहीं है तो देखिए यहां पर कवर भी हो गया है और देखिए फ्रिंज कितना सुन्दर लग रहा है ये और बहुत अच्छे से लग रहा है और ये बहुत अच्छा लगेगा आप ओकेशनली भी इसी यूज कर सकते हो कॉलेज गर्स के लिए बहुत अच्छा रहेगा और यहां पर दूसरा वाला ये मास्क के साथ और इसको इयर के अंदर हम लोग डाल लेंगे और ये बड़ा वाला हिस्सा और ये छोटा वाला हिस्सा और यहां पर में अंदर थोड़ा सा फोल्ड कर लिया है इसको छोटे वाले हिस्से को अंदर की तरफ लेकि वहां पर पिन से सेफटी पिन से टक कर लेंगे और ये वाले हिस्से को अच्छे से हम लोग फोल्ड कर लेंगे और इसको पीछे की तरफ लेंगे और यहां पर सेफटी पिन के साथ टक कर लेंगे हम और यह पीछे की तरफ लेते हुए और यह पीछे की तरफ लेते हुए वहां से वो कॉर्णर वाला लेके ऐसे इसको कवर कर लेंगे लेयर वाइज इसे लेंगे फस्ट लेयर और वो सकेंड लेयर और यह थर्ड लेयर यहां पर हम सेफटी पिन के साथ इसे टक कर लेंगे देखिए यह वाला मैंने पिन ले लिया है और यह सारे लेयर को इखटा पगड़के इसको हम पिन कर देंगे अच्छे से टाइटली ताकि निकलना पाए देखिए फ्रेंज जो बच्चा हुआ हिस्सा है उसको हम लेंगे और पीछे के तरफ हम टक कर लेंगे सेफ्टी पिन के साथ अच्छी तरह से उसको पीछे ले जाएंगे वहां पर टक कर लेंगे अब भाया को टक कर लिया है मैंने देखिए फ्रेंज कितना प्यारा कितना सुन्दर लग रहा है ये वाला वित मास्क के साथ और ये बहुत अच्छा लगेगा जब आप वेर करोगे और ये वाला थर्ड वाला है देखिए फ्रेंज मैंने ऐसा वाला कैप लिया है ये डिफ्रेंट टाइप का कैप है जो अब अब अवेलेबिल है और ये ऐसा आजाएगा इसको हम बन शेप में दे देंगे और इसको पिन के साथ हम टक कर लेंगे अच्छी तरह से हम ये बन बना लेना है और अभी ये मैं नेट का डुपट्टा ले रहे हूँ इसको मैंने अंदर से थोड़ा सा फोल्ड कर लिया है थोड़ा अच्छा लुका आने के लिए हम पे अच्छी तरह से पिन कर लेंगे अंदर की तरफ से पिन करेंगे और मैं लेफ्ट साइड के तरफ छोटा और राइट साइड के तरफ बढ़ा कर लिया है और दूसरी लेयर बढ़ा रहे हूँ यहां से दूसरी लेयर लेंगे और इसको भी यहां आगे की तरफ पिन कर लेंगे और आप पिन अंदर से करेंगे सेफटी पिन को लेके मैं इसको भी अंदर से पिन कर रही हूँ दो लेयर्स हो चुके हैं अब यह छोटा हिस्सा इसको मैं पीछे से सेम वैसे ही जैसे लास्ट इस में किया था तो उसको वहां अंदर से मैं अब आया के अंदर टक कर लूँगी और ये अच्छी तरह से छोटा वाला हिस्सा कवर हो गया अब ये बड़े वाले हिस्से से हम थर्ड लेयर बनाएंगे इसको भी हम यहां से पिन कर लेंगे तीन लेयर हो चुके हैं और ये लास्ट लेयर है और यहां पर मैं यह वाली पिन यूज़ कर रही हूँ फ्लावर वाली और यहां पर मैं अच्छी तरह से सारे लेयर को इकठा करके मैं टक कर रही हूँ देखें फ्रेंज कितना सुन्दर लग रहा है यह यह नेटकाड उपटा हम तो अभी अभी वही अवैलेबल होता है तो हम लोग occasionally जब यह कहीं functions पे जाते हैं तो नेटका ही अवैलेबल होता है तो इससे भी बहुत सुन्दर सुन्दर हम बना सकते हैं देखिए फ्रेंट इसको मैंने अच्छी तरह से मैंने लेयर वाइस कर लिया है और कितना सुन्दर लग रहा है और बहुत अच्छा लगेगा आप जब एर करोगे तो कितना सुन्दर लेयर लेयर वाइज उपर से भी और नीचे से भी लग रहा है देखिये फ्रेंच देखिये फ्रेंच ये लास्ट वे है और ये मैं शिफॉन का डुपटा यूज कर रहे हूँ और इसको मैंने ऐसे करके यहां पे दो पिंस सेफ्टी पिंस लगाऊंगी और ये अंदर से मैं इसको टक करूँगी और ये यहां पे भी राइट साइट में भी अंदर से ही टक करूँगी देखिये फ्रेंच ये दो तरफ भी टक हो चुके हैं एक तरफ का छोटा और एक तरफ का बड़ा ले लिया है और मैं इसको सारा इखटा करके opposite directions में लेके ये layer बना लिया है फिर यहाँ से एक layer जाएगा और यहाँ पर मैं ये fancy hairband ले रही हूँ आप जो भी flower का आपके पास है उसको use कर सकते हो ताकि ये chiffon का डुबटा tightly wear कर पाए आप tightly रह पाए और ये बहुत सुंदर भी लगेगा जो flower है वो और मैं ये hairband को cover hairband जैसा नहीं दिखना है तो इसलिए मैं यहाँ पर cover कर रही हूँ और इसको यहाँ पर मैं safety pin से pin करूँगी यहाँ पर और ये hairband जैसा बिल्कुल नहीं लगेगा और बहुत अच्छा लगेगा और यहाँ पर आगे से आप pin कर सकते हो या ऐसे ही छोड़ सकते हो ये friends आपको ये वीडियो पसंद आए तो like करिए, subscribe करिए और bell icon को press करिए ताकि मेरे नए वीडियोस आपको मिलते रहे thank you friends, thanks for watching